नमस्कार दोस्तो हेल्थ इंफो इंडिया यूटूब चैनल में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मस्रूम खाने के फायदे और नुकसान के बारे में मस्रूम के सेवन की प्रमुख वजा है कि ये स्वाधिस्ट होते हैं और वेंजल में एक अदुत् का अच्छा श्रोथ होता है विटामिन डी फॉलेट नियाशिन और बी कॉंप्लेक्स भी इसमें पाये जाते हैं यह नास्ते और भोजन का हिस्सा बनने के लिए एक स्रेश्ट विकल्प हैं जो आपके सारे रिक्स्वास्त को बेहतर कर सकता है मस्रूम में पाये जाने वाले अनुशाशनिक तक तो खून में सरकरा के इस्तर को नियंतित करने में मदद कर सकते हैं जिससे मदुमे का प्रबंधन संभव होता है मस्रूम में मिलने वाले एंटी ऑक्सिदेंस विटामिन सी और सेलिनियम आपकी प्रतिर अच्छा प्रणाली को मजबूत करने में मदद कर सकते हैं मस्रूम में कम फैट और कैलोरी होते हैं लेकिन वो अच्छे पोश्र का स्रोथ हो सकते हैं इसलिए वजन कम करने के लिए मस्रूम का सेवन करना एक अच्छा विकल्प हो सकता है मस्रूम में मौझूद विटामिन डी और कैल्सियम की मात्रा हड्डियों को मजबूत करने में मदद कर सकती है और osteoporosis की समस्या से बचाओ कर सकती है मस्रूम आतों के स्वास्त के लिए भी फाइदे मंद हो सकते हैं ये पाचन को सुधारने में मदद कर सकते हैं और कपजिकी समस्या से राहत प्रदान कर सकते हैं मस्रूम में मौजूद एंटी ऑक्षिदेंट सिर्दर्द को कम करने में मदद कर सकता है और माइग्रेन जैसे समस्याओं का इलाज करने में सहायक हो सकते हैं मस्रूम का सेवन हिर्दय स्वास्त को सुधार सकता है क्योंकि ये कोलेस्टराल के इस्तर को नियंतित करने में मदद कर सकते हैं अब जान ल पीछे गंध या अन्य तत्तों का प्रभाव हो सकता है कुछ लोग मस्रूमों के प्रती एलर्जिक होते हैं जिसका सेवन उन्हें तोचा रैस खुजली या अलर्जिक प्रतिक्रिया कर सकता है कुछ लोग मस्रूम के सेवन के बाद दस्ति या पेट की समस्याओं का सामना कर सक मस्रूम के सेवन के समय गर्वती महिलाओं को बहुत सावधानी बरतनी चाहिए ऐसा ही मस्रूम खाने के बहुत सारे फाइदे और नुकसान होते हैं लेकिन ध्यान रहे कि इसका उचित मात्रह में ही सेवन करें और जरूत पढ़ने पर अपने चिकित्सक से परामर्स लें अग लाइक करें और हेल्थ इंफो इंडिया यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं आपसे को नए किसी फ्रेज वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद